बिहार में चल रही सियासी उठापटक के बीच जिस प्रकार का माहौल बना या कहें आरजेडी के कुछ विधायकों द्वारा बनाया गया, उसके बाद tejashwi Yadav को यह बोलना पड़ा कि यह निर्णय पिताजी यानी कि लालू प्रसाद यादव राष्ट्रीय अध्यक्ष अब लेंगे। सुधाकर सिंह के बयानों के बाद और भी जो कार्यकर्ता हैं, नेता हैं, रह रह कर ऐसी बयान आते रहती है। उसी के निमित्त Anil sahni से अभी कुछ बात करेंगे। पहले पूर्व में डॉक्टर Anil sahni सांसद भी रह चुके हैं और विधायक भी और आरजेडी के अहम नेता हैं। अनिल जी, आप इसे कैसे देखते हैं जिस प्रकार से टोका टिप्पणी नीतीश कुमार पर बढ़ गई है आरजेडी की ओर से, इसे क्या समझा जाए?
देखिए, हमारे नेता tejashwi Yadav जी ने जो आपको आप ही हवाला दिए हैं, तो वो बोले हैं कि इसका जो है सो आदरणीय लालू यादव जी देखेंगे, राष्ट्रीय अध्यक्ष। तो जो भी टीका टिप्पणी हो रहा है उसको जिस प्रकार से उसको हमारे आदरणीय लालू जी देखेंगे।
मगर सुधाकर सिंह के बयान से लग रहा है कि तीर कमान से चला चुके हैं नीतीश जी तक, एकदम सटते सटते बच रहा है।
देखिए, तीर कौन चलाया, कमान कहाँ है, ये तो हमारे सुधाकर जी, हमारे प्रदेश अध्यक्ष आदरणीय जगता बाबू के सुपुत्र हैं और जिस प्रकार से उन्होंने बयान दिए हैं, क्या समझ के दिए हैं वो वही बता सकते हैं हमसे बेहतर। और उस पर जो प्रतिक्रिया हमारे नेता उप मुख्यमंत्री तेजस्वी जी के जो आया है कि इसको लालू जी के समक्ष रखा जाएगा, तो ये सब सारी बात है। अब पार्टी का जब बैठक होगी तो उसमें हम लोगों को बुलाया जाएगा और हम लोगों से कुछ इस पर विचार लिया जाएगा तो हम स्पष्ट रूप से अपना विचार वहाँ रखने के काम करेंगे।
जैसे विचार किस तरह का रखेंगे, क्या सुधाकर सिंह वैसे रखेंगे या कुछ और रखेंगे वहाँ?
देखिए, ये तो गोपनीय बात है, अभी अगर आपको हम बोल देंगे तो फिर हम पार्टी में क्या रखेंगे। अब पार्टी में जिस समय जब बात होगी तो हमारे नेता और हमारा दल कैसे मजबूत होगा, हमारे नेता tejashwi Yadav जी और हमारा दल राष्ट्रीय जनता दल किस प्रकार से मजबूती हासिल करेगा आने वाले दिनों में, इसके ओर हम पार्टी के लोगों को और पार्टी में अपनी बात को रखेंगे, ताकि आने वाले दिनों में जो बिहार का भविष्य तेजस्वी जी के नेतृत्व में बने वो सफलतापूर्वक वर्षों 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 तक चले, ऐसा हम लोग बात को रखेंगे जो तर्क संगत होगा और उसी तर्क के अनुसार नेतृत्व को और पार्टी में चलना होगा।
अनिल जी, आप काफ़ी सीनियर नेता रहे हैं और दोनों मतलब सांसद और विधायक दोनों रह चुके हैं। आरजेडी के जो कैडर हैं, आरजेडी के जो कार्यकर्ता हैं, कई लोग तो विधायक भी हैं, मगर जो कैडर हैं वो नीतीश कुमार को अपना मान रहे हैं या नहीं? जैसे आप हम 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 लोग से कम तो आप घूमते नहीं होंगे या जाते नहीं हो, तो उसे कैसे देखते हैं, वहाँ से क्या कमेंट आ रहा है? और जो सोशल साइट पर जो हम लोगों ने देखा, आपने आरजेडी की मजबूती की बात की, सोशल साइट पर जाते हैं तो तेजस्वी का जो एक इमेज हुआ करता था, tejashwi Yadav का, जो विपक्ष में रहकर उन्होंने इमेज बनाया था तीन चार सालों में, वह नीतीश जी के साथ जाने से ऐसा लगता है कई कमेंट्स, कई व्यूज़ देखने के बाद कि वो थोड़ा गड़बड़ हुआ है वहाँ।
देखिए, जहाँ तक आप बोल रहे हैं कि नेतृत्व के बारे में, तो बयालीस सीट रहते हुए हमारा नवासी सीट समर्थन कर रहा है। महागठबंधन के 119 सीट होते हुए हम लोग नीतीश जी को समर्थन करके मुख्यमंत्री बनाए हुए हैं कि नहीं? बयालीस वाले को मजबूरी नहीं, मजबूरी बिहार चलाना है।
क्या मजबूरी रही आखिर? नहीं, सत्ता के करीब जाना था लालू जी को या कुछ और था, नीतीश जी से दोस्ती निभाना था क्या?
नहीं, कोई लालू जी का सत्ता के करीब जाना, तेजस्वी जी को सत्ता के करीब जाना, यह माने नहीं रखता है। माने रखता है कि महागठबंधन का जो माइंडेड था वो तेज नीतीश जी को मानने का काम किया। नीतीश जी जो बोले उसके अनुसार हमारे डिप्टी सीएम बने तेजस्वी जी। तो इसमें कहाँ कोई मतांतर है। अब जो कार्यकर्ताओं के बीच में है वो हमारे नेता तेजस्वी जी बैठेंगे, सभी लोगों का बात होगा, खुलकर बात होगी, उसके अनुसार ही आगे की रणनीति बनेगा।
उप मुख्यमंत्री बनने के लिए tejashwi Yadav ने पार्टी को काफ़ी पीछे लेकर चले गए। ये सोशल साइडों का ये कमेंट है कि वो अपने पैर पर कुल्हाड़ी मार चुके हैं।
ऐसा बात नहीं है। आज के दिन में भी अगर बिहार का कोई इकलौता लोकप्रिय नेता अगर है जिसके साथ जन समर्थन है, गरीब गुरबा शोषित उपेक्षित पिछड़ा अति पिछड़ा दलित अकलियत, ये सब अगर किसी का अगर बात मानता है तो उसका नाम tejashwi Yadav है। और tejashwi Yadav आज भी मजबूत है और आने वाले दिन में भी मजबूत रहेंगे।
भाजपा के कुछ प्रदेश के महत्वपूर्ण नेता कह रहे थे कि tejashwi Yadav ने मतलब कि नीतीश कुमार उन्हें कभी मुख्यमंत्री नहीं बनाएंगे और पीठ ठोक के आश्वासन दे रहे हैं।
देखिए, किसी का आश्वासन देने से या किसी को बनाने से नहीं बनता है। इस देश के आप कभी सोचते थे कि नरेंद्र मोदी जी देश के प्रधानमंत्री बनेंगे? कोई सोचता था आडवाणी जी के सामने?
मगर परिस्थिति ऐसी बन गई कि पिछड़ा के चेहरा को लाना पड़ा सामने, और यही ना प्रचार होता था कि नरेंद्र मोदी अति पिछड़ा का बेटा है, नरेंद्र मोदी पिछड़ा का बेटा है।
पर ये नीतीश जी न है, ये नीतीश जी है।
नहीं ना, सो सुनिए, सो वो, वो बाप का उदाहरण हम दे रहे हैं, उदाहरण दे रहे हैं, तो वो बन गए।
जी जी, उदाहरण।
तो किसी के कह देने से, भाजपा के नेता कह देने से कि इनका मतलब कि कद छोटा कर रहा है तेजस्वी को, हम ये बात नहीं मानते हैं। आने वाले दिनों में तेजस्वी जी एक गद्दावर नेता के रूप में बिहार ही नहीं पूरे देश में उभरेंगे।
अभी जैसे कि देखिए tejashwi Yadav का तो वो कई चीज़ों पर जो आरोप बीजेपी वाले लगाते थे, ऐसे ही डिप्टी सीएम सुशील मोदी को भी आशा बंधा हुआ रह गया। tejashwi Yadav पर भी आशा ही बंधे हुए रह जाए कि ऐसी निपट जाए ये भी सुशील मोदी के तरह।
नहीं, जिस प्रकार से जनता तेजस्वी जी के साथ है,
अभी अब नहीं ना है, जैसे जब नीतीश से मिले तो नीतीश की जो नाकामी था सरकार में वो साथ में जुड़ गया उनके।
देखिए जो भी नाकामी उनके साथ नहीं जुड़ा है, अभी नहीं जुड़ा है, अभी तेजस्वी जी के साथ लोगों का विश्वास, आशा और विश्वास भरा हुआ है।
कुढ़नी में से आप रहे हैं, कुढ़नी में जनता ने एक ठोक बजा के जवाब देने का प्रयास किया है।
देखिए कुरहनी में तो जवाब दिया है, वहाँ कोई सिंडिकेट के लोगों को जो टिकट दिया, चाहे जो राजद के सिटिंग सीट को, हमारा ही सीट था, उस सिटिंग सीट को जबरन जो ले लिए, इसीलिए वहाँ लोगों में नाराज़गी कस के था।
जी जी।
और जो भी वोट आया वो समझिए तो tejashwi Yadav के दो मरतबे जाने के कारण वोट आया, नहीं तो अंतर और ज़्यादा होता।
आपने आपत्ति जताई थी tejashwi Yadav से ऐसे वैसे कुछ?
देखिए आपत्ति की क्या बात है, जब टिकट के बंटवारे हो गया, टिकट राजद ही छोड़ दिए और जो है सो जनता दल यू ने वो ले लिया, तो उसमें आपत्ति करने का और अनापत्ति करने का क्या बात था? जनता ने अनापत्ति करके बता दिया।
मतलब सीधे तौर पर जनता जदयू को नहीं चाह रही है, ये आप भी महसूस कर रहे हैं।
जनता कुरहनी में नहीं चाहिए जदयू को, और बिहार में आज भी उसका रिएक्शन कोई ख़त्म नहीं होता है, एक दो दिन में रिएक्शन ख़त्म नहीं होता है। इसका आफ्टर इफेक्ट जो है सो आने वाले चुनावों पर पड़ेगा, जैसे लोकसभा का चुनाव है, आने वाला विधानसभा का चुनाव है, उस पर भी गहन अध्ययन करना पड़ेगा महागठबंधन को। और इस गहन अध्ययन हमारे युवा नेता और देश के भविष्य तेजस्वी जी को भी इस पर गहन अध्ययन और मंथन करने की आवश्यकता है कि हमारा दल और हमारा नेता कैसे मजबूत होगा, कार्यकर्ताओं और इनके साथ जुड़े हुए लोगों का भविष्य कैसे बनेगा, इसके लिए मंथन करने का समय अब हमारे नेता tejashwi Yadav जी को और हमारे प्रदेश अध्यक्ष आदरणीय जगता बाबू के हाथ में है। अभी हमारे नेता राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय लालू जी स्वास्थ्य लाभ कर रहे हैं विदेश में, वो आवेंगे तो वो भी इस पर मंथन करेंगे कि आने वाले दिनों में जो है सो हमारा जो इम्पैक्ट था शोषित उपेक्षित गरीब गुरबा पिछड़ा अति पिछड़ा दलित शोषित अकलियत के लोगों का जो वोट है उसमें बिखराव न हो, वो आपके साथ कैसे बना रहेगा, इस पर रणनीति बनानी होगी।
अच्छा, नीतीश नीतीश जी के कार्यों को कैसे देखते हैं, देखती है आरजेडी? अभी तो तेजस्वी तारीफ कर रहे हैं, छः महीना पहले पूरा बुराई गिना रहे थे, आगे भी महीना दो महीना में क्या हम देखेंगे ऐसी स्थितियां बनेगी?
देखिए, हमारे नेता को जब अच्छाई नजर आ रहा है तो हम लोगों को भी अच्छाई नजर आ रहा है।
नहीं, जब तक साथ हैं सत्ता के तब तारीफ आप लोग करते हैं, फिर छोड़ते ही फिर नीतीश जी खराब हो गए।
नहीं, कब छोड़ेंगे कैसे? हम लोग कहाँ छोड़ रहे हैं? छोड़ने का हम लोगों का है, हम लोग तो उन्नीस सौ भले 2017 में भी नहीं छोड़े थे।
उपेंद्र कुशवाहा नेता नहीं मान रहे हैं तेजस्वी को।
उपेंद्र कुशवाहा तो, तो अपने आप नेता है का वो? उनका जो नेता है नीतीश कुमार जी, वो जब नेता मान रहे हैं तेजस्वी जी को कि हम इन्हीं के नेतृत्व में 25 का नेतृत्व इनका चुनाव लड़ेंगे, वीर tejashwi Yadav जी के नेतृत्व में, खुद हम नहीं बोल रहे हैं, ये जो है सो हमारे आदरणीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी बोले कि ये जो है सो हम 2025 का विधानसभा चुनाव तेजस्वी जी के नेतृत्व में लड़ेंगे। तो इसका मतलब है कि 2024 का जो लोकसभा चुनाव होगा वो नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में लड़ा जाएगा महागठबंधन।
नहीं, पर जदयू के कई नेताओं के बातों से लगा, और नीतीश जी का जो पॉलिटिकल कुंडली है उस हिसाब से है कि इधर से उधर बीजेपी के साथ जाके नौवीं बार शपथ ले लेंगे।
अब नौवीं बार रिकॉर्ड बनावे चाहे दसवीं बार बनावे, हमको अब उम्मीद नहीं है कि अब इधर से उधर जाएंगे। अगर जाएंगे भी तो अब भाजपा वाला अगर एक्सपेक्ट एक्सेप्ट करके अब सरकार अगर बनाती है तो भाजपा का भी छिया लेदर होगा।
मतलब ये मानते हैं आरजेडी का हो रहा है?
आरजेडी का कहाँ हो रहा है? आरजेडी के साथ सरकार चल रहा है, अच्छा से सरकार चल रही है बिहार में।
विधायक सब खुश हैं, शिकायत
अब तो आप हम तो विधायक नहीं है, हम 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 तो हम हम तो विधायक नहीं है, हम विधायक थे तो खुश थे कि सरकार बन गई।
फिर तो आप अपना मन वाला बताइए ना।
और हमारे जो विधायक हैं, हमारे जो साथी हैं, मंत्री हैं, वो सब वो सब
अच्छा, कार्यकर्ता ये सबसे बात किए हैं, कार्यकर्ता ये सबसे एक आध गो जो जिला टोली का प्रखंड।
देखिए, सभी कार्यकर्ताओं से हमने बात किया है। सभी कार्यकर्ता आज के परिस्थिति में जो है सो हमारे tejashwi Yadav जी के नेतृत्व में जो बिहार का विकास हो रहा है, नीतीश कुमार के साथ मिलकर जो विकास हो रहा है उसको देखकर खुश है, नौकरियां बट रहा है, इसके लेकर लोग खुश है। और सभी
नौकरी को लेकर तेजस्वी को बड़ा घेर रहे थे छात्र कि जैसी कुर्सी पे नीतीश जी के साथ गए पलटी मार दिए, पलटू चाचा की तरह पलटी तेजस्वी।
नहीं नहीं, tejashwi Yadav कभी पलटी नहीं मारने वाले हैं। छिहत्तर हजार, तेरह हजार, छः हजार, पाँच हजार, हर पाँच दिन दस दिन बीच कर कर लोगों को नियुक्ति पत्र दिया जा रहा है।
पेपर लीक सर, उसमें
तो हमारे नेता ए, ए, हमारे नेता tejashwi Yadav जो है सो रोज बेरोजगारों को रोजगार देने में पूरी तरह से लगे हुए हैं।
नीतीश जी को कब छोड़ रहे हैं
हम लोग काहे छोड़ेंगे?
सर? नहीं छोड़िएगा तो कैसे होगा?
हम लोग हम लोग कभी नहीं छोड़ेंगे, ना हमारा पार्टी छोड़ेगा ना।
कभी अब बीजेपी वाला अंदर अंदर आशा लगे होगा।
तो अब आप बीजेपी वाला से पूछिए कि वो क्या आशा लगाए हुए हैं।
चलिए अभी के लिए इतना ही कहेंगे। Anil sahni जी थे, आरजेडी के पुराने नेता हैं, और भी तमाम बातें हम करते रहेंगे। मेरा नाम रविकांत हुआ। बिहार पॉलिटिकल अपडेट सुनने के लिए Jhakas Bharat देखते रहिए। कैमरे के पीछे सोनू जी हैं। धन्यवाद।